Hey guys, welcome to the academy and welcome to this very special YouTube session on super legal passage based legal aptitude question. जैसा कि आप सारे लोग जानते हो कि CLAT जब भी हमको क्रैक करना होती है तो उसके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट होता है लीगल सेक्शन पे महारत होना, और लीगल सेक्शन पे महारत होने के लिए हमको चाहिए passage based legal aptitude question. Passage based legal aptitude question आपको CLAT में true CLAT pattern practice देते हैं और आपको समझ में आता है कि अगर आज आपके सामने CLAT पैटर्न की Practice करने को बोल दिया जाए या CLAT का पैसेज कोई दे दिया जाए तो आप कितने अच्छे से अपनी CLAT के लीगल सेक्शन को कंप्लीट कर पाओगे। तो आज की इस क्लास में हम वही Practice करेंगे। आपके सामने एक बहुत बड़ा पैसेज आएगा जो कि CLAT के लेवल से थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा, ताकि आप लोग बेहतरीन Practice कर सको अपनी clat exam की। तो here is the first paragraph और first part of the passage. 3 slides में हमारे पास पैसेज होगा, 5 क्वेश्चन होंगे और इस छोटे से session में आप अपनी legal aptitude की स्किल्स को एनहांस करोगे। चलिए तो शुरुआत करते हैं क्लास की। Hi Amritansh, hi Sania, welcome to the class guys. जल्दी से पढ़ना ल-, पढ़ना चालू करो अपने पैसेज को। <laughs> अच्छा Rishabh, very nice. Are you guys done with the first part of the paragraph? क्या पहला पैराग्राफ आप लोगों ने कर लिया है, पढ़ लिया है? Done? I will be giving you 15 more seconds to read this first part.
All right, moving on to the next part. Here we go. Yes guys, okay. Yes. Okay, 30 more seconds for everyone to read it, finish it really fast.
ऑलराइट, अगर आप सेकंड पैराग्राफ, सेकंड पैसेज देखोगे या second part of the passage देखोगे, you will realise how complex this entire thing is. You will be surprised to know that the entire second part is a single letter, single sentence. क्या आप ये रियलाइज कर रहे हो कि ये पूरा जो पैराग्राफ है ये सिंगल लेटर, सिंगल सेंटेंस है? There is something that is very peculiar to legal language, जिसको हम लीगलीज भी बोलते हैं। This was my first law school project by the way. Legalese हमेशा कठिन होती है, लंबे शब्दों में कही जाती है। अगर एक संतरे को डिफाइन करना होता है तो जब लॉयर संतरे को डिफाइन करने लगते हैं तो वो एक पूरा पैराग्राफ संतरे को डिफाइन करने में लगा देते हैं। So these legalese can look very complex, but we as lawyers, law aspirants and law students should understand how easily can we understand what this paragraph is trying to tell us. So for instance, this paragraph is only trying to tell us that a consumer is anything who purchases things for their own benefit, and a consumer shall not include any person who purchases something for commercial purpose. Simple सी बात है, अगर एक लाइन में कही जाए, कमर्शियल पर्पस के लिए खरीदोगे कंज्यूमर नहीं हो, खुद के पर्पस के लिए खरीदोगे तो कंज्यूमर हो। कंज्यूमर वही होता है जो कंज्यूम करता है। सिंपल सी बात थी। इसको कितना घुमा फिरा के कहा। तो जो हमने कल legal aptitude का फ्रेमवर्क सीखा था, एलिमेंट्स और एक्सेप्शन वाला, एलिमेंट में क्या आ जाएगा? सेल्फ कंजम्पशन। एक्सेप्शन में क्या आ जाएगी? Commercial purpose. बस अगर इतना समझ गए तो आगे आप देखना क्वेश्चन कितनी आसानी से कर सकोगे। तो कल का फ्रेमवर्क देखा है ना आप सब लोगों ने, वही हमको यहाँ पर काम आने वाला है।
Right, yes, moving on, question करके देखते हैं अब।
ठीक है, अब यहाँ पर एक चीज़ समझना कि देखो एडवर्टीजमेंट का मतलब क्या होता है। एडवर्टीजमेंट का मतलब होता है जब आप पब्लिक कंजम्पशन के लिए किसी मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट को लगा देते हो। इस पर्टिकुलर केस में क्या हुआ कि आपने एक मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट तो करा, लेकिन ये मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट आपने कहाँ पे करा था? आपने एक ऐसी जगह पे करा था जो आपका घर था। आपने अभी उसको पब्लिक कंजम्पशन के लिए अवेलेबल तो नहीं करवाया। And because you have not made it available for public consumption, it can not be said to be a misleading advertisement. इसको हम मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट नहीं कह सकते, इसलिए Ramesh won't be liable as he has not published the advertisement. That's correct. Alright, hi Narayani, hi Rishabh, Devanshu, Chakshu, Sania, very nice, very good guys. Okay, so what was the definition of consumer? Let's go and check it again. ठीक है, thus a consumer will now mean any person who buys any goods and hires any services. ठीक है, तो एक ऐसा इंसान जो किसी चीज़ को खरीदता है। यहाँ पर इस एग्जाम्पल में गणेश ने सैमसंग का मोबाइल जो लिया है अपने सर्वेंट को दिया है, लेकिन क्या हम ये बोल सकते हैं the servant has purchase the phone from Ganesh? He has not purchase the phone from Ganesh. If he has not purchased the phone from Ganesh, he cannot be deemed to be a consumer. उसको हम एक कंज्यूमर नहीं मान सकते। And because we cannot deem him to be a consumer, Ganesh is not going to be liable as he has gifted the phone to his servant. Are you getting this answer? ये आंसर कैसे सही होगा? Yes or no?
ऑलराइट, और कितने लोगों को ये पता है कि Samsung mobile what is it a reference to, ये किस चीज़ का रेफरेंस है? कितने लोगों को ये रेफरेंस चमका? चमक गया पक्का? नहीं, सैमसंग रेफरेंस नहीं है, एक मूवी का रेफरेंस है, एक मूवी रेफरेंस है। मूवी रेफरेंस बताओ। फिर हेरा फेरी देखी आप लोगों ने? फिर हेरा, हेरा फेरी का रेफरेंस है ये। अरे वाह Abhas, very nice, very good, thanks इस बात का भाई, है ना। मैनी कॉन्ग्रेचुलेशंस और एंजॉय करो पूरा यार।
नहीं नारायणी, मैं इंग्लिश नहीं पढ़ाता हूँ अनअकैडमी पर, कोई बात नहीं। A shop, a shopkeeper did not tell the prices of the goods to the consumer until they wanted to buy that product. Does the consumer have a right to know the price of the product under this new act? Yes, CPA, uh, Consumer Protection Act 2019 allows for that under section 29 for prevention against unfair trade practices. Unfair trade practices का एक प्रिवेंशन में ये भी लिखा गया है कि आपको कंज्यूमर को कई सारी चीज़ें बतानी होती है, जिसमें potency of the, uh, thing, specification, nutrients, ingredients और साथ में प्राइस तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। साथ ही उसके जो एसोसिएटेड डेंजर होते हैं वो भी आपको अपने कंज्यूमर को बताने होते हैं, तो इसलिए ए सही हो जाएगा। Two more questions to go आज की छोटी सी इस क्लास में। Okay, if the shopkeeper sells a chocolate to the minor, can the minor sue him? Minor बिल्कुल उसको सू कर सकता है। We know that the minor can sue by their parent, है ना। तो the act says that the parent or legal guardian can approach the authorities through the minor seeking relief. So यहाँ पे हमारा थर्ड ऑप्शन सही हो जाता है। कंफ्यूजिंग कैसे है, क्लियरली लिखा हुआ था कि even minor shall come under the definition of consumer. अब कल से माइनर डेयरी मिल्क खरीदे और उसको कुछ भी ना मिले तो ये तो ठीक नहीं होगा ना भाई। Yes, last question.
ठीक है, अगर आपने अमेजोन से कोई फ़ोन खरीदा है on an E M I, it will definitely qualify as a deferred payment, ये डेफर्ड पेमेंट में आएगा और इसलिए आप कंज्यूमर माने जाओगे, तो देयर वाज प्रॉपर कंसिडरेशन। ठीक है, तो इसमें तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए। And therefore Amazon's argument is invalid, Amazon की आर्ग्यूमेंट बिल्कुल भी वैलिड नहीं है। ऑलराइट गाइज, चलिए तो इसी के साथ we will be coming to an end of the class. I have certain information for you, जैसे कि आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जहाँ पर आपको मिलती है इन क्लासेस के रेगुलर नोट्स, नोटिफिकेशन और बहुत सारे दोस्त। और उसके अलावा कल से दो बैचेस शुरू हुई है अनअकैडमी पे, एक तो law stock batch which is started from August 25। अगर आप CLAT 2023 के स्टूडेंट हो तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हो, या फिर आप ज्वाइन कर सकते हो सक्सेस NLU बैच को which is a beginners batch for CLAT 24 and other law entrance test. ये भी हमारी अगस्त 25 से शुरू हुई है। ऑलराइट, और आप लोगों के लिए अभी आज आखिरी दिन है अनअकैडमी के अनलॉक ऑफर का, जिसमें आपको मिलता है 35% off on your Unacademy CLAT iconic and plus subscription. आपको इस ऑफर को अवेल करने के लिए एक छोटा सा काम करना होगा और NLSIU code use करना होगा। NLSIU code use करने के बाद आप लोगों का जो दाम है वो 20% कम हो जाएगा। ठीक है, तो if it is right now 39,750 6 month के आइकॉनिक Subscription का, ये तो 31,800 आपका NLSIU code use करने से होगा। और एक सीक्रेट की बात है कि NLSIU code use करोगे, क्रेडिट्स भी अपने यूज़ करते हो साथ में, तो शायद आपको 35% से भी ज़्यादा का डिस्काउंट मिल जाए। ऑलराइट, यस, चलिए, और उसके अलावा आप लोग अनअकैडमी लीगल में आ सकते हैं। कल अनअकैडमी लीगल होगा अगस्त 27 को 1 पी एम पर, और इस नंबर पर कॉल कर सकते हो if you need any help with your Unacademy CLAT subscription. ठीक है, बाकी वी विल कीप मीटिंग, हम मिलेंगे सवा सात बजे। With this we come to the end of the class. Let's CLAT it, Unacademy, let's crack it. Have a great day guys, and I hope to see you soon. Have a great day guys.